इस समय हम मौजूद हैं हल्दलपूर में और आपको बता दूँ कि हल्दलपूर वह अस्थान है जहां पे 27 तारिको भारतिस स्वल्देव पार्टी के तरफ से उसके उन्यश्वे अस्थापना दिवस के उसर पे जो महा पंचायत का आयोजन किया गया है तो कहीं न कहीं यह ज जल्द ही भारतिस स्वल्देव पार्टी की और समझवादी पार्टी का जो गडफंधन हुआ है उसको देखते हुए समझवादी पार्टी के अखिलेस यादों को जैसे इन्वाइट किया है उंप्रकास राजभर ने और आपको बता दो कि इस वजह से मंच को मंच साजा कर अब देखने को तस्वीर साब 27 तारिक को ही होंगी जब यह हेलेकॉप्तर यहाँ पे लैंट करेगा उत्रेका और उसमें से जो नेता बाहर निकलेगे अब देखने को यहां पे जो महापंचायत होने वाली है बारती स्वल्डेयों पार्टी के तरफ से वह यही मेन मंच है जिस पर अखले स्यादों मौजूद होंगे जिस्वां प्रकास राजभर मौजूद होंगे अब देखना यह है कि जो बहुत हो होने जो माली है जो मंच है यह वही है उसके भगल में ठीक आप देख रहे हूँगे लाटी तायार किया गया हो सकते हैं इस पर मगर वहीं पर देखा जाए कि एक मांच है जिस पर छोटे दल के जितने भी नेता है जिनका भी भागेदारी संकल्प मोर्चा के जो भी गड़ बंदन में नेता हैं उनके लिए और ठीक एक सामने देखेंगे और मंच तयार किया रहा है जहां पर संस्कृति कारेक्राम होगा और जिस तरह से आप थोड़ा सा और तस्वीर हम आपको क्लियर करते हैं आज इस मंच के बारे में बताते हैं आपको बता दूंगे जब आप रतनपूरा के तरफ जाएंगे और यह जो आगे का जितना भी सेक्षन दिखाई दे रहा है आगे जो भी यह है जोबी जगा बचेंगी कि यहां पर बहुत महां पंचायत है बड़ी पंचायत है तो यहां पर लोगों के जहेड सी बात है कि बहुत सारे लोग आएंगे आप बहुत बढ़ी होने वाली है क्योंकि 2022 के चुनाओं को देखते हुए जो तैयारी है आप भारतियस वह पार् तो पुरवांचल से ही अगाज किया था और जिस वही चाल अगर देखा जाए क्योंकि जिस समय बीजेपी की सरकार बनी थे उस समय उम्परकासर राजबर बीजेपी के साथ थे और अब इस समय गढ़बंदन टूड़ने के बाद बगावत करने के बाद पार्टी से पर आज महा पंचायत कायोजन किया गया 27 तारी को तो यह देखने वाली बात होगी कि जिस तरह से यह मंच बनाया जा रहा है जिस तरह से यह पूरी दूरी देख सकते हैं इसे अंधाजा लगा सकते हैं कि भीड कितनी होगी लेडिसों के अलग सेक्षन देखा जाए तो जो भारती सुल्देव पार्टी का जो उन्हें स्थापना दिवस है उस अफसर पर उन्हीं के लोग सामिल होंगे बट अब देखने को यह है कि 27 तारीकों तस्वीर जो सामने आती है क्यास तो बहुत लगाए जा रहे हैं कि कौन से बहुत से बड़े-बड़े नेता भी आ सकते है सुपाल की बात हो रही थी वैसी जी की बात हो चल रही है अखिले स्यादोजिन का कंफर्म हो चुका है को मंच साजह करेंगे अब देखने वाली चीज है क्योंकि 2022 को ऐसे को यह असानी से जाने नहीं देना चाहता क्योंकि उत्तर परदेश का चुनाव है उत्तर सब्सक्राइब करते हैं कि हम जैसे बीजेपी के साथ थे तो उनकी सरकार बनी थी इस बार हम समाजवादी पार्टी के साथ हैं अब सभी पार्टियां है इस समय होड लगी हुई है जो रजमाइस में लगे हुए हैं मगर देखना यह है कि तस्वीर 27 तारी को क्या भया करती मरी है कहने का जा रहा है कि बहुत बड़ी भीड होगी यहां पर वैसे जिस तरह से सासी तैयारी चल रही है पिछले एकrosoft से पिछले महीनों से यह तैयारी चलें वह अगर जसे एक हफ्टे से जिस तरह सी एक रूप रेखा मैसेस की तैयार किया जाती है और भी सो Tex informs देना तो बीजेपी पार्टी ने इनको घटबंदन से बाहर कर दिया था इन्होंने बगावत कर लिया था कुस मांगों को लेकर इनका मामला बैठ नहीं पाया था और इन्होंने बगावत करके पार्टी से बाहर हो गए थे मंत्रीपद से मंत्रीपद को भी ठुकरा दिया था तो कह कौन कौन सी पार्टियां यहां पर गठवंदन जो गठवंदन की बात चल लिए तो कौन कौन सी पार्टियां हैं जो भागदारी संकल्प मुर्चा में मंच को साजा करेंगी अब देखने को तस्वीरें 27 तारीक को ही साप हो पाएंगी